आप सभी को ramo का नमस्कार। algebra के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं और क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए यहाँ क्या कह रहा है आपसे कि A B plus B C plus C आपका जीरो है, तो one upon A square minus B C plus one upon B square minus A C plus one upon C square minus A B की वैल्यू क्या है। तो देखिए ध्यान से, ये आपका बनेगा one upon A square minus B C, मैं लिख रहा हूँ one upon A square minus B C plus one upon B square minus A C plus one upon C square minus A B. तो आपको बताना क्या है कि इसकी वैल्यू क्या है, what is the value for this case. तो आपको देखिए ध्यान से देखना है कि अगर मैं बात कर रहा हूं आपसे कि आपको निकालना है A square minus B C, बहुत ध्यान से देखना आप, A square minus B C की वैल्यू क्या होगी। A square minus B C अगर मैं यहाँ से निकालता हूँ तो ए स्क्वायर बना और बी सी उधर गया माइनस के साथ, तो अगर आपका माइनस बी सी अगर मैं कहूँ तो ये बन रहा है आपका A B plus A C, और अगर आपने ए कॉमन लिया तो क्या बना आपका A plus B plus C, A into A plus B plus C यहाँ पर बना आपका। अब देखिए क्वेश्चन क्या है कि अगर ये आपका बना ऐसा, तो अगर मैं B square minus A C लिखूंगा तो क्या बनेगा, ये आपका बनेगा B into A plus B plus C, और C square minus A B आपका क्या बना, वो बना C into A plus B plus C, ये वैल्यू होगी। इसके बाद देखिए आप ध्यान से कि अगर मैं इसको कैलकुलेट करने अब जा रहा हूँ तो ये हो गया one upon A plus B plus C, common हो जाएगा सब में, और बनेगा one upon A plus one upon B plus one upon C. तो ये वैल्यू देखिए क्या आ जाएगी, one upon A plus B plus C, और साथ ही साथ आपका आ जाएगा A B plus B C plus C A upon A B C. Clear, that is what the value will be. तो A plus B plus C यहाँ है, यहाँ आ गया A B plus B C plus C. अब आप खुद बताओ कि A B plus B C plus C A क्या दिया हुआ है जीरो क्वेश्चन में, तो अगर ये वैल्यू जीरो हो तो ओवरऑल वैल्यू क्या होगी, जीरो, प्रोडक्ट क्या होगा आपका जीरो। तो कुछ भी ऐसा चैलेंजिंग नहीं है, अगर आप इसको सही से समझ पाते हैं तो क्वेश्चन आसानी से आपका निकल जाएगा। It's very very easy question, कुछ भी ऐसा इसमें कॉम्प्लेक्स नहीं है कि आपको दिक्कत दे पाएगा इस पर्टिकुलर केस में। इस क्वेश्चन में देखिए कह रहा है कि thrice of root of one minus A upon A plus nine is equal to nineteen minus thrice of root A upon one minus A. तो इसमें बोलना है आपको कि ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू निकालनी है। तो अगर आप बहुत देखिए ध्यान से देखेंगे तो दो साइड में जो थ्री थ्री करके लिखा हुआ है आपके सामने, three into root one minus A upon A plus nine, और एक जगह आपको दिया है nineteen minus three into root of A upon one minus A. थोड़ी देर के लिए जरा अगर ध्यान लगाओ तो इसका आंसर आ जाएगा।
आपको यहाँ नाइन दिख रहा है, यहाँ नाइनटीन दिख रहा है, नाइनटीन में कुछ कम हो रहा है और कम होके और नाइन में कुछ जुड़ के बराबर हो रहा है आपस में। तो अगर मैं इस वैल्यू को ध्यान से देखूं और मैं इस वैल्यू को ध्यान से देखूं, इन दोनों को बहुत ध्यान से देखना है आपको, राइट। इन दोनों वैल्यूज़ को अगर आप ध्यान से देखो तो आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि अगर किसी तरह से मेरी ये वैल्यू वन हो जाए, ये वैल्यू मेरी वन हो जाए किसी भी तरह से, वन होने के लिए आप क्या करोगे, आप कहोगे root of one minus a upon a जो है ये आपका वन अपॉन थ्री है, और अगर ये वन अपॉन थ्री है तो यहाँ पर ये जो वैल्यू है आपकी जो कि रिवर्स है, यानी root of a upon one minus a, root of a upon one minus a, ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू जो है ये आपकी अपने आप क्या हो जाएगी थ्री। तो थ्री इंटू थ्री क्या हो गया नाइन, नाइनटीन माइनस नाइन टेन हो गया और नाइन प्लस वन आपका टेन हो गया, यानी दोनों आपस में बराबर हो रहे हैं। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपल सा ये है कि अगर root of one minus a upon a one by three के बराबर हो जाए तो काम बन जाएगा। अब देखिए ये कब होगा वो इंपॉर्टेंट है, ये कब होगा तो आप कहोगे ये है आपका root of one upon a minus one, और ये वैल्यू किसके बराबर है, अगर रूट लूँ तो ये वन अपॉन नाइन के बराबर है, वन अपॉन नाइन के बराबर है। अब मुझे किस फॉर्मेट में लिखना है, समथिंग माइनस वन के फॉर्मेट में इसको हमें लिखना है। तो आप कह सकते हो कि अगर समथिंग माइनस वन के फॉर्मेट में लिखना है तो माइनस वन अगर यहाँ जाएगा लेट से, तो मैं कह सकता हूँ कि ये ten upon nine minus one है। अगर ये ten upon nine minus one है तो यस ये बन सकता है। तो आप कहोगे सिंपल सी बात है कि यानी वन अपॉन ए की वैल्यू मैं बोल सकता हूँ कि ये टेन अपॉन नाइन है। वन अपॉन ए की वैल्यू अगर टेन अपॉन नाइन है तो ए की वैल्यू कितनी है आपकी, आपकी ए की वैल्यू आ गई नाइन अपॉन टेन, और नाइन अपॉन टेन एक ही ऑप्शन में दिया है तो वो सही होगा ही होगा। आप कहोगे क्या यही पॉसिबिलिटी है या कोई और पॉसिबिलिटी भी हो सकती है, कि कोई और पॉसिबिलिटी हो सकती है? बिल्कुल बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं, ठीक है। एक पॉसिबिलिटी मैंने आपको यहाँ पर करके दिखा दी कि वन, नाइन अपॉन टेन आ रहा है। अब आप करो वन अपॉन टेन कैसे सही है, वन अपॉन टेन कैसे सही है, जैसे आपने एक वैल्यू निकाली है वन अपॉन टेन भी अपने आप निकल के आएगी। अगर आपको वेरीफाई करना है तो वो भी कर सकते हो आप कि ये जो वैल्यू आपने अभी लिखी है, जिसको मैंने बोला कि ये वैल्यू मेरी वन अपॉन थ्री के बराबर है, वन अपॉन थ्री के बराबर है, अगर यही वैल्यू जो आपके सामने मैंने लिखी है वैल्यू, यही वैल्यू आपकी थ्री के बराबर हो जाए, राइट, देखो ध्यान से, यही वैल्यू आपकी अगर थ्री के बराबर हो जाए तो ये थ्री इंटू थ्री नाइन बना, नाइन प्लस नाइन एटीन हो गया, तो ये वैल्यू वन अपॉन थ्री हो जाएगा, तो ये नाइनटीन माइनस वन एटीन बराबर हो जाएगा तब भी। तो one minus a upon a जो है आपका ये नाइन के बराबर भी हो सकता है, यानी थ्री के बराबर रूट में तो नाइन हो सकता है। तो अगर ऐसा हुआ तो ये आपका बनेगा कि ten a, nine a plus a ten a is equal to one, a की वैल्यू आपकी हो गई वन बाई टेन। अगर ए की वैल्यू वन बाई टेन होगी तो भी दूसरा ऑप्शन सही हो गया। आंसर क्या हो गया आपका one upon ten comma nine upon ten, one upon ten comma nine upon ten, that is option B. ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ भी ऐसा मुश्किल नहीं है, बट आपको सही से करना आना चाहिए। अगर आप सही से इस क्वेश्चन को नहीं करोगे तब तो आप फंसोगे, ठीक है, बट लॉजिक अगर प्रॉपरली लगाओगे तो आसानी से होगा।
अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि ए प्लस बी आपका टेन है और एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है, तो पूछ रहा है इसकी वैल्यू एक एक्सप्रेशन की बता दो। अब आपको पता है ए और बी की वैल्यू चाहिए, अगर ए और बी की वैल्यू मिल जाए तो हम ये एक्सप्रेशन निकाल देंगे। तो देखिए root of A upon B minus thirteen is equal to minus of root B upon A minus eleven. मुझे क्या करना है कि इन दोनों को बराबर करना है, राइट, इन दोनों को बराबर करना है। आप जरा इस एक्सप्रेशन को देख के आप एक बात बताओ मुझे, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ root of A upon B plus root of B upon A is equal to two, ऐसे लिख सकता हूँ? आप कहोगे बिल्कुल लिख सकते हो। और something plus one upon something का फॉर्म है ये, something plus one upon something अगर फॉर्म है तो ये समथिंग क्या होता है वन, ये अगर वन हुआ तो क्या आपका ए और बी बराबर होगा? यस, ए और बी आपस में बराबर हो गया। और अगर ए और बी आपस में बराबर हो गया तो क्या ए और बी आपस में कितना हो गया, फाइव हो गया। अगर ए और बी फाइव हो गया तो यहाँ जो टर्म लिखे हैं ये क्या बनेंगे, A into B three into five square बन गया, ये फोर इंटू फाइव स्क्वायर बन गया, ये फाइव इंटू फाइव स्क्वायर बन गया। क्लियर? तो अगर ऐसा हुआ, अगर ऐसा हुआ तो then अब क्या करेंगे हम, फाइव स्क्वायर कॉमन ले लेंगे और फाइव स्क्वायर कॉमन लिया हमने तो three plus four plus five लिया, ऐसा बना। तो ये फाइव स्क्वायर इंटू कितना हो गया twelve, so five square into twelve कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व कितना हो गया आपका थ्री हंड्रेड। तो आंसर कितना हो गया सेकेंड। तो अगेन क्वेश्चन आसान है, आपको बस सही से करना आना चाहिए तो आसानी से सॉल्व भी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि ए बी सी आपके डिस्टिंक्ट पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, तो आपको बताना है कि what is the highest value of A into B into C अगर आपका A plus B plus C thirty one है। देखो ध्यान से, A plus B plus C हमने लिखा है थर्टी वन है और हमें A into B into C की हाईएस्ट वैल्यू निकालनी है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू चाहिए। आपने अगर अभी तक देखा हो, मैंने आपको बताया था कि अगर ए प्लस बी आपका लेट से टेन होता है तो ए इंटू बी की हाईएस्ट वैल्यू क्या होती है, ए इंटू बी की हाईएस्ट वैल्यू क्या होती है, राइट। तो आपने कहा कि ए इंटू बी की अगर मैं हाईएस्ट वैल्यू निकालता हूँ उस पर्टिकुलर केस में तो हाईएस्ट वैल्यू आपकी होती है five into five, that is twenty five, जब ये दोनों बराबर हो जाते हैं, राइट। कोई और केस ले लोगे तो आपका हाईएस्ट नहीं मिलेगा, लोएस्ट लोअर मिलेगा। पर यहाँ पर एक कंडीशन है, आप अगर ए बी सी को अगर आप बराबर करोगे ना तो ए की वैल्यू बी की वैल्यू सी की वैल्यू अगर बराबर करोगे तो ये थर्टी वन बाई थ्री के बराबर आ जाएगा। थर्टी वन बाई थ्री के बराबर अगर ये वैल्यू आ गई ना, कोई फायदा नहीं है क्योंकि ये इंटीजर है ही नहीं है, टेन पॉइंट समथिंग समथिंग आ गया। पहली बात टेन पॉइंट समथिंग समथिंग आ गया जो कि फ्रैक्शन है, लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है कि वो पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और एक शब्द और बोला कि वो डिस्टिंक्ट है, अलग अलग है। अब देखो कॉन्सेप्ट क्या है कि जब भी A plus B plus C का सम दिया होता है तो उनको हम जितना करीब ला सकते हैं, वो जितना करीब होंगे एक दूसरे के उतना ही प्रोडक्ट मैक्सिमम होगा। जब तीनों बराबर होते हैं तो मैक्सिमम हो जाता है प्रोडक्ट, राइट। मैक्सिमम प्रोडक्ट मिलता है मुझे जब तीनों बराबर हो जाते हैं। लेकिन अगर हम उनको बराबर नहीं कर सकते हैं, जैसे इस केस में हमको डिस्टिंक्ट रखना है, अलग अलग रखना है, और वो धनात्मक पूर्णांक हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, तो अगर हमें उनको अलग अलग रखना है और a plus b plus c की वैल्यू थर्टी वन लेनी है, तो ज़रा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज़ हैं। आप कहोगे अगर थर्टी वन है तो मैं एक काम कर सकता हूँ, एक को टेन असाइन कर दूँ, एक को इलेवन असाइन कर दूँ। मैं कहा सब कुछ यहाँ तक ओके चल रहा है, क्या मैं एक को नाइन असाइन कर सकता हूँ? एक को मैंने नाइन किया, एक को टेन किया, एक इलेवन किया, तो कहोगे आप कि अभी भी मुझे क्या मिल रहा है? मुझे मिल रहा है थर्टी वन तो मिल रहा है, थर्टी ही मिल रहा है, थर्टी वन एक्चुअली नहीं मिल रहा है। गेटिंग माई पॉइंट और नॉट? तो मैंने कहा कि नाइन टेन इलेवन ये वैल्यूज़ मैं इसको असाइन कर पा रहा हूँ अगर मेरे पास ऐसा है। तो आप कहोगे देखो एक काम करते हैं, अलग अलग रखने हैं हमें, तो हम तीनों को दस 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 नहीं दे, एक को क्यों इलेवन रख दिया मैंने, लेट से इलेवन रख दिया, एक को अगर मैंने ट्वेल्व रखा तो ये ट्वेंटी थ्री बनेगा, तो ये वैल्यू एट होगा। ध्यान से देखना, एक मैं ऐसा केस बोल सकता हूँ कि एक नाइन है और एक टेन है, तो एक ट्वेल्व है, एक इस तरह का केस हो सकता है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ हमें एक्सप्लोर करनी है कि क्या क्या पॉसिबल है कि वैल्यूज़ क्लोजर भी हों और आंसर भी मिले। तो आपने कहा एक पॉसिबिलिटी मेरे सामने ये है। अब इन केसेस में आप ज़रा प्रोडक्ट निकालने की कोशिश करो, एट इलेवन ट्वेल्व और फिर आपने कहा नाइन टेन ट्वेल्व। एक ऐसा भी हो सकता है कि एट टेन थर्टीन, पर आपको दिख रहा है कि ये बिल्कुल करीब नहीं है, दो का गैप फिर थ्री का गैप, यहाँ कम से कम एक का गैप आया, यहाँ कम से कम वन का गैप है, यहाँ वन का गैप है, फिर टू का गैप है, वो तो मजबूरी है टू का गैप लाना। तो आप जरा प्रोडक्ट अगर निकाल के देखते हो तो eight into eleven into twelve अगर आप बनाते हो, फिर आप nine into ten into twelve बनाते हो, राइट, ये पॉसिबिलिटी आपने बनाई। और अगर आप एक पॉसिबिलिटी ये भी बनाओ कि भाई टेन ले लिया, इलेवन ले लिया, तो तीसरा नंबर टेन हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पर आप कहोगे कि आपको मिल रहा है एट्टी एट इंटू ट्वेल्व, यहाँ आपको मिल रहा है वन ट्वेंटी इंटू नाइन, तो ये आपको दे रहा है वन ज़ीरो एट ज़ीरो, और ये देखो आपको क्या मिल रहा है nine sixty plus ninety six, तो ये आपको मिल रहा है वन ज़ीरो फाइव सिक्स। आप खुद ही देखो कि ये जो है नंबर आपको सबसे हाईएस्ट वैल्यू देगा वो होगा one zero eight zero. That's very simple और इजीली आप इसको आंसर कर सकते हैं, ठीक है। What you are getting is one zero eight zero. अब देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि a into two plus root three is equal to b into two minus root three और ये वन के बराबर है, तो आपको कुछ एक्सप्रेशन दिया, उसकी वैल्यू बतानी है। आप ध्यान से देखो ए की वैल्यू क्या होगी, अगर ऐसा दिया हुआ है तो ए की वैल्यू आपकी हो गई one upon two plus root three, जो कि आपका ultimately two minus root three हो गया, राइट, क्योंकि टू प्लस रूट थ्री और टू माइनस रूट थ्री का जो प्रोडक्ट होता है वो वन होता है। फिर बी की वैल्यू अगर आप कहोगे b into two minus root three one है, तो बी की वैल्यू आपकी है टू प्लस रूट थ्री, अब आपका वैल्यू जो है one upon a square plus one plus one upon b square plus one, solve करेंगे। So one upon a square plus one अगर लिखें हम तो टू और थ्री कितना बना, five minus four root three plus one plus one upon b square plus one, तो ये हो जाएगा five plus four root three plus one. So ultimately मेरा वैल्यू है one upon six minus four root three और ये वैल्यू है one upon six plus four root three. LCM ले लो तो आपको मिलेगा six square minus sixteen into three और न्यूमरेटर आपको देगा six plus four root three, six minus four root three यानी twelve. So twelve upon thirty six minus forty eight यानी ट्वेल्व अपॉन माइनस ट्वेल्व कितना हो गया आपका, माइनस वन। सो रेशनलाइज करना है, आंसर आ गया माइनस वन। देखिए इस क्वेश्चन में दिया है कि a plus b plus c की वैल्यू नाइन है, a b plus b c plus c a twenty six है, a cube plus b cube दिया है, b cube plus c cube दिया हुआ है, c cube plus a cube दिया हुआ है। तो आपको बताना है कि ए बी सी की वैल्यू क्या है। अब देखिए इस क्वेश्चन को वो कैसे चाहते हैं कि आप करो, ये मैं बताता हूँ। वो चाहते हैं कि आप ऐसा कुछ सोचो कि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c जो आपका होता है वो किसके बराबर होता है, वो आप सोचो कि a plus b plus c के बराबर होता है। और वो चाहते हैं कि आप सोचो इसको कि ये वैल्यू आपकी होती है a plus b plus c का whole square minus thrice of a b plus b c plus c, इसके बराबर होता है, राइट। अब देखिए एक्सप्रेशन ध्यान से देखो, a plus b plus c में पता है कि नहीं, a plus b plus c यहाँ पता है नाइन स्क्वायर नाइन है, यहाँ ये नाइन स्क्वायर एटी वन बनेगा। Thrice of a b plus b c plus c है which is thrice of twenty six हो गया। A cube plus b cube plus c cube question में दिया है कि नहीं, a cube plus b cube plus c cube is equal to ninety one plus seventy two plus thirty five which is one ninety eight divided by two is equal to ninety nine. ये हो गया आपका ninety nine minus three a b c. तो यहाँ से आप सॉल्व कर सकते हो, तो ये हो गया nine into eighty one minus seventy eight. तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो गई, nine into three, nine into three हो गई। So three a b c will be equal to ninety nine minus twenty seven. Okay, ये डिफरेंस कितना हो गया आपका seventy two. So three a b c seventy two है तो ए बी सी की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी फोर। अब देखिए ये बहुत लंबा तरीका है इस क्वेश्चन को करने का। मैंने आपको दिखाया कि फॉर्मूले से ये सवाल कैसे होगा, वैल्यू सारी दी है, पर एग्जाम में अगर आप इतना समय लगाओगे तो फिर कहते हैं ना कि सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते हैं, फिर, फिर आपके सवाल छूट जाते हैं। तो वहाँ स्मार्टनेस की आवश्यकता होती है और मैं दिखाता हूँ कि वो स्मार्टनेस आपकी क्या होनी चाहिए और आप उनको कैसे यूज़ करेंगे, है ना, इस पर्टिकुलर गिवन क्वेश्चन या केस में। तो इसको आप कैसे यूज़ करेंगे ये बहुत ध्यान से आप इत्मीनान से देखो।
तो देखिए यहाँ पर जो वैल्यू आपको दी है a plus b plus c is equal to nine, a b plus b c plus c a twenty six, a cube plus b cube ninety one, seventy two, thirty five, तो ए बी सी की वैल्यू बतानी है आपको। तो देखिए आप सोचो, मेंटली सोचो कि अगर आपका a cube plus b cube ninety one है या b cube plus c cube आपको दिया हुआ है कि ये सेवेंटी टू है, ये सेवेंटी टू है, ये नाइन्टी वन है और c cube plus a cube आपका थर्टी फाइव है, तो मैं आपको कुछ कम्बिनेशंस बता रहा हूँ। आप कह सकते हो कि ये three cube, sorry two cube plus three cube हो सकता है, ये two cube plus three cube हो सकता है, या फिर three cube plus two cube हो सकता है, क्योंकि देखो थर्टी फाइव बन जाएगा, राइट। नाउ सेवेंटी टू की अगर मैं बात करूं तो I can clearly think of and two numbers sixty four and eight. एक तो यहाँ पर हो गया टू क्यूब और एक हो गया मेरा फोर क्यूब। अब देखना टू क्यूब मैंने इसको क्यों बोला, क्योंकि b की वैल्यू या c की वैल्यू किसी एक की वैल्यू टू है, या तो b टू है, b टू है या तो c टू है। पता लगाते हैं इसको भी। ये देखो आपका, तो ये जो वैल्यू 91 आपके सामने लिखी हुई है, 91 किन दो नंबरों के सम से मिलेगा, वो मिल जाएगा मुझे 64 प्लस 27 से। तो ये हो गया फोर क्यूब और ये हो गया थ्री क्यूब। अब देखो समझते हैं कि ये जो था ये था मेरा four cube plus two cube था, यहाँ four cube plus three cube है। देखो कॉमन क्या है दोनों में, बी है, बी दोनों में आ रहा है और यहाँ फोर क्यूब दोनों में आ रहा है, तो बी की वैल्यू क्लियरली कितनी हो गई फोर। बी अगर फोर हो जाता है तो क्लियरली मेरा सी कितना हो गया टू, बी अगर फोर हो गया तो सी मेरा कितना हो गया टू, और अगर सी मेरा टू हो गया तो ए कितना हो गया, क्लियरली ए मेरा थ्री हो गया। सो ए बी सी थ्री फोर टू बन जाते हैं, ए बी सी आपका बन जाते हैं थ्री फोर और two, that is three four two. और अगर ये थ्री फोर टू बन जाता है, थ्री फोर टू बन जाता है, तो अब मैं ये चेक करूंगा कि क्या ये सही है। एक्चुअली सही होगा ही होगा, होना ही होना है, क्योंकि मैंने तीन कंडीशंस मैच करा दी। फिर भी अपनी सहूलियत के लिए चेक कर लो। A plus b plus c is equal to nine, तो ये फोर थ्री सेवन और टू कितना बना नाइन, ये हो गया आपका a plus b plus c. A b plus b c plus c a आपका कितना है ट्वेंटी सिक्स है। चेक करो जरा, a b three into four plus b c four into two plus c a two into three, तो ये हो गया twelve plus eight plus six, right, कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स। सब कुछ मैच कर रहा है। पूछा क्या है इन्होंने, पूछा क्या है इन्होंने, ए बी सी का product, so three into four twelve into two कितना हो गया ट्वेंटी फोर। तो थोड़ी सी स्मार्टनेस दिखाओगे जल्दी लगेगा, वरना फॉर्मूला तो सबको आता है, सब लोग फॉर्मूले से करने की कोशिश करेंगे, बट ये क्वेश्चन आपको बेस्ट कैसे करना चाहिए जो मैं बता रहा हूँ। अब देखिए ये क्वेश्चन है x minus one by x आपको वन दिया हुआ है, तो पूछ रहा है कुछ बड़ा सा एक्सप्रेशन देखें कि इसकी जो वैल्यू है वो क्या होगी। आप मुझे बताओ कि अगर मैं इसमें x से ऊपर डिवाइड करूं तो क्या ये x cube minus one upon x cube बनेगा? यस। नीचे भी अगर आप x से डिवाइड करो तो आपको मिलेगा three x plus five minus three by x मिलेगा। यस। तो क्या ये मुझे मिल रहा है x cube minus one upon x cube divided by Thrice of x minus one by x plus five आपको हो गया, बिल्कुल मिल रहा है। तो नीचे एट हो गया, यस। न्यूमरेटर में क्या जाएगा आप देखो, x cube minus one by x cube है ये, और मेरे पास x minus one by x है। तो अगर मुझे ये निकालना होता है कभी भी तो फैक्टराइज आप करते हो, आप फैक्टराइजेशन थोड़ा विजुलाइज करो, आपको समझ में आ जाएगा कि अगर आप इसको x minus one by x के होल क्यूब के फॉर्मेट में देखें तो ये मिलता है, साथ ही साथ मिलता है माइनस ऑफ माइनस ऑफ, इसके साथ ही मिलेगा माइनस ऑफ, तो यहाँ बनता है प्लस, राइट। तो ये बहुत सिंपल होता है कि आपका ये जो फॉर्मेट बनेगा वो बनेगा one cube plus three into one, तो अल्टीमेटली फोर अपॉन एट बन गया, जो कि हो जाएगा one upon two, which is option B. Simple है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। अब देखिए ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है आपसे, जो भी दिया हुआ है मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा। तो ये बनेगा आपका four x plus twelve y minus two z is equal to twenty four, three x plus four y, three x plus four y plus six z is equal to ninety nine. और ये जो वैल्यू है आपके सामने लिखी हुई है वह है x plus y plus fifteen z is equal to sixty three. अब देखिए क्वेश्चन से ही हिंट निकालनी पड़ेगी कि फोर्टी सिक्स एक्स कैसे बनाया जाए। जेड को एलिमिनेट करना है तो आप जरा एक हिंट देखो यहाँ पर, और वो हिंट मैं आपको दे रहा हूँ कि ये फिफ्टीन और सिक्स जुड़ के क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा। और अगर मैं इसको ट्वेंटी वन टाइम से मल्टीप्लाई करूँ तो देखो कुछ कुछ काम बनता हुआ दिख रहा है, दो I don't know कि एग्जैक्टली मिलेगा या नहीं, लेकिन यहाँ फोर्टी टू मिला, यहाँ ट्वेंटी वन है तो ये ट्वेंटी वन जेड, जेड को एलिमिनेट करने की पूरी कोशिश है, तो ये ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी वन बन गया। अब अगर इन तीनों ही क्वेश्चन को आप जोड़ दो तो ये जेड एलिमिनेट हो जाएगा, और अगर ये जेड एलिमिनेट हो गया तो देखो क्या बना, forty two x plus four x, तो फोर्टी टू प्लस फोर कितना हो गया आपका, फोर्टी सिक्स एक्स बन गया। चलो बहुत खुशी हुई, जेड एलिमिनेट हो गया और फोर्टी सिक्स एक्स बन गया। जरा देखो वाई कितने बन गए, ट्वेंटी वन टाइम सिक्स क्या होता है आपका one twenty six plus four कितना हुआ वन ट्वेंटी सिक्स, और फोर आपका हो गया वन थर्टी और वन वन थर्टी वन। ये देखो जो हमें चाहिए था वो सब बन गया। और ये वैल्यू किसके बराबर हो गई, twelve into twenty one plus ninety nine plus sixty three के बराबर हो गया। तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी, two forty plus twelve plus ninety nine plus sixty three. तो ये आपका वैल्यू जो हुआ इसी का सम आपका आंसर आ गया, राइट। तो देखिए क्वेश्चन बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होते हैं, बस हम उनको मुश्किल अननेसेसरीली बना लेते हैं, राइट। अदरवाइज क्वेश्चंस कहाँ मुश्किल होते हैं। इसका सम आपका हो गया थ्री ज़ीरो थ्री और ये वैल्यू आपको दे देगा four one four, that is option A. थोड़ा सा अलर्टनेस ज़रूरी है कि कैसे इसको एलिमिनेट करेंगे, बाकी कुछ मुश्किल नहीं है।
अब देखिए यहाँ पर इसकी एक एक्सप्रेशन है, उसकी वैल्यू पूछ रहा है x one y minus three z minus one, तो इसमें कुछ भी नहीं करना है, वैल्यू रख के आप चेक कर लो, बहुत ही सिंपल सवाल है। तो देखो x plus y minus three z जो है वो किसके बराबर है, x प्लस वाई कितना हो गया माइनस टू और प्लस थ्री, ये कितना हो गया minus two plus three one हो गया। ये वैल्यू जरा ध्यान से देखना, x square one y square nine z square कितना हुआ आपका, जेड है एक्चुअली ये हो गया माइनस वन, तो ये नाइन है, यहाँ से बाहर आ जाएगा थ्री, पहले ब्रैकेट से थ्री बाहर आया, दूसरे ब्रैकेट में देखना क्या है, एक्स क्या है आपका वन, वाई क्यूब क्या है आपका minus twenty seven, Z square क्या है आपका वन, माइनस ट्वेंटी सेवन से क्या बाहर आया माइनस थ्री, वैल्यू कितनी हो गई जीरो, थ्री माइनस थ्री कितना हो गया आपका जीरो। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। तो देखिए इसमें कह रहा है ए और बी रूट है एक इक्वेशन, इक्वेशन के, तो बताना है what is the value of A and B. तो देखिए ए और बी इस इक्वेशन के अगर रूट हो गए तो मैं रखता हूँ x is equal to A, तो ये सेटिस्फाई करना चाहिए, तो ये आ जाएगा a cube minus a cube plus a b equals zero, ये गया ए इंटू बी जीरो आ गया। अगर ए इंटू बी जीरो है तो क्या होगा, a is equal to zero और b is equal to zero, simple. एक वैल्यू तो जीरो हो गई, एक वैल्यू अगर जीरो हो गई तो देखो ये तो गलत हो गया। इवन मैं आपको बता रहा हूँ कि बी ही जीरो होगा, क्यों? क्योंकि अगर बी जीरो हो गया तब तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन रहेगा, लेकिन अगर, लेकिन अगर बी जीरो नहीं हुआ तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं रहेगा, राइट। अगर ए को जीरो कर दिया आपने तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बचेगी नहीं सर, तो बी जीरो हो गया। अब आपके पास बचा है a x square minus a square x equal to zero, क्योंकि क्या हुआ है अभी मैंने आपको बताया कि आपका ए बी तो ज़ीरो है ही है, ए बी तो ज़ीरो है ही है। अब आपके दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि जो एक रूट और मुझे निकालना है वो क्या हो सकता है। आप खुद देखो यहाँ पर जो भी ऑप्शंस आपको दिए हैं, आपने बी को ज़ीरो मान लिया, अब बी को अगर ज़ीरो हमने मान लिया है तो एक ही ऑप्शन है वन कॉमा ज़ीरो जो सही होगा, और रखते हैं ज़रा एक्स की वैल्यू को वन, एक रूट हम वन मान लेते हैं एक्स वन, तो ए ही इस इक्वेशन का रूट भी है, अगर ए इस इक्वेशन का रूट है तो ए की वैल्यू क्या हो गई वन, राइट। तो हम एक्स वन रखेंगे, ए अपने आप वन हो गया, तो ये वैल्यू क्या मिल रही है आपको ज़रा देखो, one minus one equal to zero. इसका क्या मतलब हुआ कि पहला बिल्कुल करेक्ट है, first option is hundred percent correct, simple है। अब देखिए क्वेश्चन करा है x plus one by x दिया आपको, एक्स की power six plus one upon x की पावर सिक्स कैलकुलेट करना है, क्लियर। तो देखो आपको एक चीज़ मैं कुछ हिंट देता हूँ कि पहले कैसे करोगे आप, पहले x cube plus one by x cube निकालोगे, जब वो निकल जाएगा तो इसको अगर ए बोलूँगा मैं, right, whatever it is, let's say इसको बी बोल दो आप, तो फिर जब आप एक्स की पावर सिक्स प्लस वन की पावर एक्स पावर सिक्स यहाँ से निकालोगे तो वो हो जाएगा बी स्क्वायर माइनस टू।
मतलब कोई भी नंबर जो यहाँ लिखा होगा वो परफेक्ट स्क्वायर से दो कम होने वाला है, two less than a perfect square. तो अब सारे नंबर में मैं टू टू ऐड करने जा रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ कौन सा नंबर मेरा परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। टू टू ऐड कर रहा हूँ, one two zero five zero, one four zero six four, one two zero nine four. अब मैं आपको कुछ बताता हूँ। अब देखिए किसी भी परफेक्ट स्क्वायर के एंड में फिफ्टी नहीं आता, ये आपको कैलकुलेशन स्किल में बताया जा चुका है। किसी भी स्क्वायर के अंत में नाइन्टी फोर नहीं आता, ये भी आपको मालूम है। अब या तो ये नंबर पॉसिबल है या तो ये नंबर पॉसिबल है। अब मुझे चेक करना है कि इसमें कौन सा नंबर परफेक्ट स्क्वायर है। अगर दोनों परफेक्ट स्क्वायर हैं, अगर दोनों परफेक्ट स्क्वायर हैं तो फिर मुझे कुछ और करके सॉल्व करना पड़ेगा। ये तो है भाई, क्योंकि इसका स्क्वायर रूट आप लोग साफ साफ दिख रहा है कि ये वन हंड्रेड टेन का होल स्क्वायर है। अगर मैं इस नंबर की बात करूं जो कि है वन फोर ज़ीरो सिक्स फोर, जरा इसके बारे में थोड़ा देर आप ध्यान से सोचो तो अगर आप थोड़ा देर ध्यान से सोचोगे तो आप कहोगे ये वन ट्वेंटी के स्क्वायर से तो देखो कम है, क्योंकि ये one four four zero zero से कम है। और अगर मैं बात करूं इस नंबर को तो ये हंड्रेड टेन के स्क्वायर से ज़्यादा है, तो हंड्रेड टेन के स्क्वायर से ज़्यादा है और वन ट्वेंटी के स्क्वायर से कम है, और इसका लेना देना एट के स्क्वायर से है, क्योंकि लास्ट में क्या आ रहा है सिक्सटी फोर। लास्ट में सिक्सटी फोर हमेशा एट के स्क्वायर से मिलता है, राइट। तो इसका लेना देना कुछ एट के स्क्वायर से है, तो ये multiple of fifty plus minus eight बनना चाहिए, जो कि बन ही नहीं रहा है, क्योंकि इसके बीच में एंड में फोर देने वाले दो ही नंबर हैं, या तो आपका ट्वेल्व बनेगा या आपका एटीन बनेगा। पर ये दोनों नंबर वो नहीं है कि जो मल्टीपल ऑफ फिफ्टी से एट कम या ज़्यादा हों। तो ये आपका नंबर जो लिखा हुआ है ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो यही सही होगा। इस तरीके से आप बिना कुछ के आंसर लगा सकते हो, बट एनीवेज जो मेन तरीका है वो यूज़ कर लो। X cube plus one by x cube क्या होगा आपका, five cube minus three a, यानी ये हंड्रेड टेन होगा। और बहुत आसान है, हंड्रेड टेन का स्क्वायर आप करोगे तो ये बनेगा one two one double zero minus two, which is simply one two zero nine eight. That's answer. अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि अगर रूट्स कह रहा है difference between the roots of this equation is four, roots में डिफरेंस अगर फोर है तो बताना है इसमें कौन सा कथन सत्य है, which of the following statement is true. तो बताओ रूट्स में डिफरेंस अगर फोर है तो कौन सा कथन इसमें सत्य होने वाला है, let us figure it out. ठीक है, तो आप कहोगे अल्फा प्लस बीटा तो यहाँ हो गया b upon a, b upon a लिख दिया। अल्फा इंटू बीटा आपका क्या हो गया, वो हो गया आपका सी अपॉन ए। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है सर, उसके बाद आपको करना यह है कि आपको निकालना है difference of root which is alpha minus beta का होल स्क्वायर। तो ये आप कहोगे होगा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four times alpha and beta. तो अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर जो आप निकाल रहे हो, जो कि आपका हो जाएगा सिक्सटीन, ये will be equal to alpha plus beta का whole square that is b square upon a square minus four c upon a.
Four C upon A. Simplify करोगे तो यहाँ से आ जाएगा sixteen A square, sixteen A square is equal to B square minus four A C, ऐसा बनेगा। सिक्सटीन ए स्क्वायर आपको क्या मिल रहा है यहाँ से, that is equal to B square minus four A C, क्योंकि अल्फा इंटू बीटा आपको पता है सी अपॉन ए है। अब यहाँ से देखिए, आप ध्यान से देखो किस इक्वेशन में ये चीज़ लिखी हुई है आपकी। सिक्सटीन ए स्क्वायर देखो इधर है, उधर गए तो, या मैं कह सकता हूँ sixteen A square plus four A C जो है, sixteen A square plus four A C किसके बराबर होना चाहिए आपका, बी स्क्वायर के बराबर होना चाहिए। सो आप देखो यहाँ पर कहाँ पर इस तरह का एक्सप्रेशन आपको मिल रहा है और वो आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि अल्फा इंटू बीटा आपका सी अपॉन ए है। So just see which option is giving this. Sixteen A square आपका B square minus four A C और वो आपका सेकंड ऑप्शन है। सिक्सटीन ए स्क्वायर आपका बी स्क्वायर माइनस फोर। बहुत आसान सवाल है, कुछ भी चैलेंजिंग नहीं है इसमें। इसको आप वैल्यू रख के भी ट्राई कर सकते हो, मैं आप पे छोड़ता हूँ। cgl 2017 मेंस का सवाल है, राइट। तो ये अगर आप पेपर सॉल्यूशन सीरीज आपने देखी होगी मेरी, वहाँ पर मैंने इसको वैल्यू से भी सॉल्व करके बताया था कि how can you solve this question using values also. तो वैल्यू से ट्राई करना, वरना स्ट्रेट फॉरवर्ड बहुत आसान सवाल है। अब देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि P upon A plus Q upon B plus R upon C is one, उल्टा दिया हुआ है A upon P plus B upon Q plus C upon R is one. आपसे क्या पूछा गया है कि P square upon Q square plus Q square upon B square plus R square upon C square की वैल्यू क्या है, व्हाट इज दिस वैल्यू, जो आपको यहाँ से कैलकुलेट करनी पड़ेगी इसका स्क्वायर, राइट। तो आपको कि देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है और इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ से आप अगर ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को, जो आपको यहाँ निकालना है P square upon A square, Q square upon B square और R square upon C square, इसको आप कैसे करोगे, क्या तरीका हो सकता है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को करने का। तो लेट्स फिगर इट आउट कि आप इसका पहली बात तो सोच रहे होगे ना इसका स्क्वायर करो तभी ये टर्म्स मिलेंगे, तो आप इसका स्क्वायर कर लो, तो आपको P square upon A square मिल जाएगा plus Q square upon B square मिल जाएगा plus R square upon C square मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको मिलेगा twice of P Q upon A B, P Q upon A B मिल जाएगा plus Q R upon B C मिल जाएगा और R P upon A C मिल जाएगा। ये तीन चीज़ें मिल गई, बिल्कुल मिल गई, कोई चैलेंज नहीं यहाँ पर। अब क्वेश्चन ये है कि भाई ये जो वैल्यू मुझे निकालनी है और ये वैल्यू ऑटोमेटिकली किसके बराबर है, वन के बराबर है। तो आप देखेंगे कि ये टर्म जो मुझे कैलकुलेट करना है कि ये टर्म किसके बराबर है, ये हमें कहीं ना कहीं सॉल्व करने की ज़रूरत है अब, ठीक है, क्योंकि P Q upon A B आ गया, जो भी आपकी सिचुएशंस थी उसका इस्तेमाल करके हमने स्टेटमेंट तो लिख दिया, लेकिन जो टर्म लिखा है अभी ये हमें कहीं ना कहीं निकालने की ज़रूरत है।
तो ये टर्म कहाँ से आएगा, उसी पे आपका पूरा क्वेश्चन अब बेस्ड है कि कैसे आंसर आप जल्दी से निकाल पाओगे, राइट। सो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, जो ये सेकंड टर्म आपको दिया हुआ है a upon P plus B upon Q plus C upon R is equal to zero, right. यहाँ से आप कोशिश करो कि कैसे हम ये वाला टर्म निकाल पाएंगे, because then your task will become much easier. अब मैं आपको थोड़ी देर के लिए इतना कुछ लिख के, कहीं ना कहीं मेरा ऑब्जेक्टिव था कि आपको लगे कि ये क्वेश्चन बहुत मुश्किल है, उतना है नहीं। मैं आपको समझाता हूँ क्यों। ये एक्चुअल में क्वेश्चन देखो, अब मैं बताता हूँ क्या है। मैं थोड़ा सा ये इसलिए कर रहा था कि आपको समझ में आया कि क्वेश्चन कई बार डिस्गाइज फॉर्म में होते हैं। देखो ये क्वेश्चन क्या है, x plus y plus z बराबर वन, अगर मैं इसको एक्स वाई जेड मानूँ और one upon x plus one upon y plus one upon z बराबर ज़ीरो, ये है क्वेश्चन। तो आप मुझे बताओ, ये आप देख के नहीं जान पा रहे हो क्या कि ये x y plus y z plus z x equal to zero दिया हुआ है, और आपसे क्या पूछा जा रहा है, x square plus y square plus z square. तो ये आपको पता है होता है x plus y plus z का whole square, that's it. Whenever this x y plus y z plus z x आपका जीरो है तो आपका x square plus y square plus z square x plus y plus z के होल स्क्वायर के बराबर नहीं होता है क्या? नहीं पता है तो आप देखो, इसको ऐसे लिख के देख लो, minus two x y plus y z plus z x बनेगा। ये टर्म जीरो है तो ये जीरो हो गया, और ये ऐसा हुआ तो ये वैल्यू कितनी हो गई, वन के बराबर हो गई। वन सिक्सटी नाइन का सी वन हो गया।